भाई बड़ा छोटी सी मशीन है। हाँ। और राहुल जी मशीन कितने की आती है?
ये सर पाँच हज़ार से लेकर सात हज़ार तक का आता है। आपको जैसा मॉडल चाहिएगा उस हिसाब से मिलेगा। ऑटो लुब्रिकेशन वगैरह सब है सर।
मतलब पाँच सेकंड में सील हो गई। वो वेस्टेज अगर निकलता है तो ऐसा नहीं है कि आप उसको कूड़े में फेंक दे, आप उससे भी पैसा कमा सकते हैं।
बस ये सील
तो देखिए ये फाइनल प्रोडक्ट है, ये वेस्टेज का है। वाह क्या बात है, ये तो चकचक, ये तो दर्रा के रूप में सर यूज हो जाती होगी।
कर। इनका प्रोसेस कंप्लीटली डिफरेंट है मार्केट से। वैसे जैसे बड़ा FLOUR MILL का जो काम हो रहा है वो इस छोटे पल्वलाइजर के साथ कर रहे हैं।
तो आप यहाँ पे इसको ब्रांडेड वे में कर रहे हैं, यानी कि अपनी बोरी छपा के और उसमें माल भर के आप मार्केट में सेल करते हैं। तो, ऐसे अभी क्या किलो पे क्या आपको बचत हो जाती है सर, सब कर धर करके? उतनी डिटेल्स में मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि मैं समझ सकता हूं अभी दो से तीन महीने का स्टार्टअप हुआ है और इसमें बहुत कुछ नहीं क्लियर होता है, लेकिन फिर भी क्या उम्मीद लग रहा है आपको? आपकी जो बोरी की छपाई है सर, ये बोरिया जो छपवाया है आपने, तो इसका क्या हिसाब किताब रहता है? दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वरोजगार पे आधारित वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूं। और इस वक्त मैं आटा चक्की उद्योग से संबंधित आपको वीडियो दिखाने वाला हूं। एक FLOUR MILL पे मैं आया हूं, नवादा जिले में हूं, और पीछे ये जो देखिए इस FLOUR MILL में पल्वराइजर से जो है गेहूं पीसी जा रही है, जबकि ये काम हमेशा से पत्थर वाली चक्की से होता आया है, लेकिन आधुनिक युग में मशीनें बदल गई हैं, टेक्नोलॉजी बदल गया है। तो अब इतने बड़े FLOUR MILL में दो पल्वराइजर मुझे दिख रहे हैं जो कि यहाँ पर इंस्टॉल्ड हैं, और अभी ये 10 एचपी के पल्वराइजर से यहाँ पे देखिए साइक्लोन के जरिए यहाँ पे आटा निकल रही है। राहुल गुप्ता जी जो मशीन बाजार से हैं, उनको धन्यवाद देना चाहूंगा कि उनके सौजन्य से मैं नवादा जिले में एक एंटरप्रेन्योर के यहाँ आया हूं, जो कि अभी हाल का स्टार्टअप है। कितने पहले ये दिन शुरू हुई थी सर?
ये फरवरी में अप्रॉक्स ये सर लेके गए थे मशीन।
सर लेके गए थे।
हाँ हाँ।
और फरवरी में है तो चालू ये कब, मतलब इंस्टॉलेशन वगैरह कब हुआ?
इंस्टॉलेशन लगता है अप्रॉक्स मई जून में किए हैं सर, लेकिन थोड़ा डिले में हाँ लेट हो गया था।
बातचीत हुई तो बता रहे थे कि लेट हो गया,
ये मई जून में इन्होंने दो तीन तीन महीने से ये काम कर रहे हैं।
मतलब दो तीन महीना अभी बीते जी। थोड़ा सा सर आएंगे अगर स्क्रीन पे, स्वागत करते हैं आ, जो FLOUR MILL के ऑनर हैं। सर बहुत बहुत स्वागत है BiharStory Media पे।
नमस्कार सर, नमस्कार।
जी क्या नाम हुआ सर आपका?
मेरा नाम अजीत कुमार हुआ सर।
अजीत कुमार।
जी सर।
अच्छा अजीत जी, अभी ये पूरी तरह से कब चालू हुआ? इधर हाल में चालू हुआ क्या? क्योंकि मशीन तो आई आपकी फरवरी में, लेकिन सेटअप जो आपने बताया था पहले कि देर हो गई, देर किस कारण से हो गई?
ये हमारा बिजली के कारण हुआ सर।
बिजली के कारण।
जी जी जी।
आ, बिहार में थोड़ी सी बिजली की समस्या आ, मेरे ख्याल से जो वोल्टेज वाली है वो बरकरार रहती है, और हम लोग हर वीडियो में अपील करते हैं सरकार से कि भाई इंफ्रास्ट्रक्चर सुधारिए, बिजली का लोड बढ़ाइए, और अगर उद्योग धंधों को बढ़ाना है तो भाई ये जो प्रक्रिया है लंबा समय लग जाता है किसी भी उद्योग को चालू करने में। अब इतना छोटा उद्योग को भी चालू करने में इनको तीन महीना बिजली के चलते डिले हो गया। अभी बिजली जो है कौन सा इस्तेमाल कर रहे हैं सर?
बिजली कौन से मतलब थ्री फेस है?
थ्री फेज है, कमर्शियल लाइन ना?
जी कॉमर्शियल है सर।
जी। आ, ये कौन सा गांव है सर?
ये सिसमा है सर।
सिसमा है।
जी।
अच्छा, तो अभी आपने यहाँ पे सर दो पल्वराइजर लगा के रखा है, दोनों का क्या क्या उपयोगिता है?
एक पे सर हम मसाला का यूज़ करते हैं और एक पे आटा का।
अच्छा, यानी कि मसाला और आटा दोनों का कारोबार आप करते हैं।
जी।
अरे वाह, क्या बात है। टेन एच पी का पल्वराइजर है ये, अभी टेन एच पी का ना, टेन एच पी का है और साइक्लोन के साथ है।
टेन एच जी।
तो आप यहाँ पे इसको ब्रांडेड वे में कर रहे हैं, यानी कि अपनी बोरी छपा के और उसमें माल भर के आप मार्केट में सेल करते हैं। ये नहीं है बहुत सारे लोग जो हैं कि मशीन लगा दिया और लोग आ रहे हैं, पिसा रहे हैं, जा रहे हैं।
हाँ।
ये मतलब फैक्ट्री इन्होंने लगा रखी है जहां पर बोरियां तैयार की जाती हैं आटा की।
लूज सेल नहीं है मेरा सर।
जी
पाँच के जी दस के जी कोई खोजने के लिए आएगा तो हम उसको वापस कर देते
जी, आप दिखा सकते हैं यहाँ पे ये गणपति भोग का ये आटा है और लिखा हुआ है प्राकृतिक फाइबर युक्त एवं शुद्ध देसी चक्की आटा। अरे वाह, ये
फाइबर युक्त सर कोई नहीं लिख रहा अभी बाज़ार में।
हाँ,
जी फाइबर का नाम ही नहीं लेता है।
अच्छा
लेकिन हम हम सबसे पहले पहली लाइन में फाइबर युक्त आटा लिखे हैं।
जी, इस टेक्नोलॉजी के पीछे मतलब यानी कि चोकर आप पीसते हैं,
हाँ। जी।
तो ऐसा तो नहीं कि
चोकर युक्त आता है।
दूसरी कंपनियाँ वाली और भी जो कंपनी है वो लोग चोकर ज़्यादा से ज़्यादा काट करके
चालेंगे तो हम्म।
फ्रेश आटा देने के चक्कर में गेहूँ की जो गुणवत्ता है पब्लिक के लिए वो खत्म हो जाता है।
हम्म।
सर मैदा खिला करके क्या करेंगे? और भीड़ से अलग हटने के लिए मैं फाइबर को उतना ही काटता हूँ जितना से सिर्फ़ गेहूँ साफ़ हो सके।
अच्छा जी। तो सर अक्सर घरों में आ, आटा गूंथने से पहले उसको चाला जाता है, तो देखते हैं कि वो अगर चोकर निकल गया तो लोग फेंक देते हैं, इस कारण से भी लोग वो आ, करते हैं। तो क्या इसमें इसमें बताएं कि तो फिर आपकी भी तो चोकर निकलेगी,
नहीं निकलेगा सर।
आप उसको भी अलग से ग्राइंड कर देते हैं क्या?
जी ये मशीन ही ऐसा है कि उसको भी निकाल देता है।
अच्छा, हाँ राहुल जी।
हाँ, ये तो आपको पहले से ही पता है सर, क्योंकि एक इसमें चोकर हो, आता नहीं है। आप चालिएगा तो चोकर नहीं रहेगा, लेकिन इसके चोकर इसके अंदर है, पिसाई किया हुआ।
अच्छा, हम्म, मतलब PULVERIZER का ये एक क्वालिटी है।
और इनका सिस्टम क्वालिटी, और इनका सिस्टम कुछ अलग है। सबसे पहले ये हॉलर का काम करते हैं, उसके बाद ये प्रोडक्शन करते हैं।
हाँ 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 जी जी
तो मतलब कि गेहूं के ऊपर का लेयर को हटाकर इनका प्रोसेस कंप्लीटली डिफरेंट है मार्केट से।
जी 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 जी
वैसे जैसे बड़ा FLOUR MILL का जो काम हो रहा है वो इस छोटे पल्वराइजर के साथ कर रहे हैं।
हम्म हम्म। वही तो मैं देख रहा हूँ कि और काफी बड़ा कंस्ट्रक्शन जो है हुआ है, और पता नहीं आगे के जो फ्यूचर प्लान है सर काफी बड़ा है ये। क्या आगे का क्या इरादा है इतना बड़ा? अभी इसमें दो छोटे छोटे PULVERIZER, मुझे तो लगता है कि इसमें दस PULVERIZER लग जाएंगे।
टारगेट है सर चार का मिनिमम मिनिमम चार।
अच्छा, तो चलिए ये जो FLOUR MILL है सर, थोड़ा सा जैसे इन्होंने बताया कि आपकी जो प्रक्रियाएं हैं, अगर वो पता चले कि इस तरह का अगर FLOUR MILL PLANT अगर कोई बैठाना चाहे कम पूंजी से, क्योंकि देखिए FLOUR MILL PLANT कमर्शियल अगर पत्थर वाली चक्की की बात करें तो कम से कम आठ से दस लाख रुपए चाहिए होता है, लेकिन अगर उससे भी बहुत कम कॉस्ट में, उसके मुकाबले बहुत कम कॉस्ट में इस तरह का अगर प्लांट शुरू करें तो क्या प्रक्रिया होगी ताकि आप एक मार्केट में ब्रांडेड कंपनी के आटा को टक्कर दे पाएंगे।
मिनिमम।
तो थोड़ा सा इनसे प्रक्रिया समझेंगे, प्रोसेस की आप कैसे क्या-क्या करते हैं एक्चुअली गेहूं को पीसने के लिए।
फर्स्ट ऑफ ऑल सर वो उसमें पहले हॉलो करते हैं उस मशीन में, ठीक ना।
यहाँ पे ये हॉलर मशीन है, ये मशीन बाजार से ये भी है, आपने पूरा प-, प-, दे, दे रखा है।
हाँ, ये भी मशीन पूरा कंप्लीट सेटअप मशीन बाजार से ही गया है सर, मैक्सी एंटरप्राइजेज मशीन बाजार।
अच्छा, ये मैक्सी एंटरप्राइज मशीन बाजार का मैं देखता हूँ सर कि आपने जिन लोगों को जोड़ा है ना, एक उद्योग से नहीं, आपका मैं देखता हूँ कि हमेशा उसको तेल मिल भी दे दिया, उसको atta chakki भी दे दिया, उसको प-, पेपर प्लेट भी दे दिया, मतलब तीन चार चीजों में आप व्यस्त कर देते हैं।
<laughs> हाँ हाँ, वो जो भी आदमी टाइम तो लग ही रहा है, लेबर कॉस्ट लग ही रहा है, इलेक्ट्रिसिटी बिल लग ही रहा है, तो वो सेटअप ऐसा तैयार हो जाए कि उनके पास वेराइटीज आ जाए।
हम्म, अच्छा जी, यहाँ भी मैं देख रहा हूँ कि सर का एक पेपर प्लेट भी अंदर है।
हाँ हाँ हाँ, वो भी कर बाद में बात करें।
<laughs> अच्छा चलिए उस पर बाद में बात होगी। ये, ये, ये सर क्या काम करती है?
ये आपका गेहूं में जो भी मिट्टी और ये डंठल वगैरह होता है उसका सफाई करता है।
हम्म, हम्म, अच्छा, यानी कि सबसे पहले जो आप गेहूं खरीदते हैं उसको पहले इससे होके गुजरना पड़ेगा, गंदगी निकालते हैं।
हम्म, जी जी।
आ, गेहूं पे बात चली है तो सर सीजन में क्या रेट में आप गेहूं ले लेते हैं?
सीजन में तकरीबन बीस का रेट है सर।
बीस का रेट मिल जाता है आपको। चलिए तो भाई गेहूं का बोरा लिए, पहले यहाँ पे आपने क्लियर कर लिया, तो इसमें कितना माल वगैरह कितना गंदगी निकलती होगी अगर क्विंटल पर बात करें?
वो गेहूं के पे डिपेंड कर जी।
डिपेंड करता है। अच्छा, तो जो गंदगी निकली सर वो गंदगी दिखा सकते हैं क्या? जैसे आज का कुछ काम किए होंगे तो जरा दिखाएं। तो दोस्तों मैं दिखाता हूं कि गेहूं का सफाई करें, क्योंकि इस तरह का जब आप बोरियों से काम करेंगे, पैकेट से काम करेंगे, तो भाई उसमें थोड़ा सा आपको मेहनत करना पड़ेगा और गंदगी निकालनी पड़ेगी। ऊपर से दिखती नहीं है, आ, लेकिन आ, मुझे लगता है राहुल जी कि एक कुंटल में आधा किलो एक किलो गंदगी तो निकलेगी जरूर।
आगे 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 आगे।
आराम से आराम से सर, इतना तो निकलेगा ही निकलेगा। ये एक एक एक, कुंट- एक किलो से ऊपर।
ओ, इतना देखिए। अच्छा ये देखिए इस तरह की गंदगी जो है दिखाई देती है। और ये, ये सर इसका फिर क्या करते हैं आप? ये फेंक देते हैं कि फिर इसका भी उपयोग करते हैं?
इससे मिट्टी निकाल के जो, जो भी गेहूं का कण है वो अलग कर लेते हैं, वो आपको चारा के रूप में बिक जाता है।
हम्म। अच्छा, ये इसलिए ये जो दिख रही है शायद यही है क्या?
नहीं सर।
जी जरा दिखाएं, वो भी दिखाएं सर, फटाफट दिखाएं ताकि आ, पता चले कि वो वेस्टेज अगर निकलता है तो ऐसा नहीं है कि आप उसको कूड़े में फेंक दे, आप उससे भी पैसा कमा सकते हैं। तो देखिए ये फाइनल प्रोडक्ट है, ये वेस्टेज का है। वाह क्या बात है, ये तो चकचक, ये तो दर्रा के रूप में सर यूज हो जाती होगी। तो ये कैसे, ये भी तो मार्केट में आप, अ, बेचते होंगे, ये इसका क्या भाव मिल जाता है?
जी जी। पंद्रह से सत्रह रुपया अठारह रुपया सर, जैसा ग्राहक रहा उस अनुसार मिल जाता है।
पंद्रह से सत्रह रुपए किलो ये भी बेच डालते हैं, यानी कि उसमें से कहीं आपका कोई वेस्टेज बेकार नहीं जाता है, सिर्फ मिट्टी जाता है बेकार,
जी। सिर्फ मिट्टी सर।
उसका तो कोई उपाय नहीं सर, मिट्टी का कोई उपाय नहीं।
उसका तो कोई उपाय नहीं सर। अब वो मिट्टी को तो हटा भी देना चाहिए। चलिए बहुत बढ़िया जी।
नेक्स्ट प्रोसेस
और नेक्स्ट प्रोसेस जो है सर, उसके बाद, उसके बाद सर क्या करते हैं?
उसके बाद सर जो भी ये मशीन कुछ गंदगी इससे छूट जाता है, जैसे मिट्टी को तो तोड़ देता है, पत्थर को नहीं तोड़ पाता है।
जी। हम्म। अच्छा।
प-, पत्थर का बड़ा कन रहेगा उसको छोटा कर देगा, लेकिन अगर छोटा कन ही रहेगा तो वो अलग नहीं कर पाता है।
अच्छा।
उसको बाई मैनुअली जो कचड़ा ये छोड़ देता है, बाई मैनुअली हम उसको फिर साफ करते हैं।
अच्छा। अच्छा, तो वो चलनी वगैरह से।
जी देखिए सर, बहुत सारा चलनी यहाँ पर रखा हुआ होगा, हर साइज का चलनी।
अच्छा। ओ राइट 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 जी जी, हर साइज का चलनी। देखिए भाई, बेसिक से हम दिखा रहे हैं। आ, ये छोटी चलनी है, ये वाली बड़ी चलनी है, तो हर साइज का इन्होंने यहाँ पे चलनी रखा हुआ है, यानी कि जी गुणवत्ता देने के लिए नीट एंड क्लीन कर।
गुणवत्ता हमें गुणवत्ता नीट एंड क्लीन करके इन्होंने मार्केट में अपना ना, नाम अपना छोड़ना चाह रहे हैं।
जी
सबसे इंपॉर्टेंट बात ये देखिए आप, बेसिक से चीज इतना मेहनत करके एक कोई अपना कंपनी को बड़ा करने के लिए कर रहे हैं तो ये आगे जाके बड़ा होगा ही, कोई रोक नहीं सकता। अब मेहनत जो कर रहे हैं आप तो देख रहे होंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। और निसंदेह अगर बड़ा सोच है तो शुरुआत में प्रतियोगिता तो आपको फेस करना पड़ेगा। हो सकता है शुरू में आपको वो मार्जिन ना मिले जो कि मिलना चाहिए था। तो ऐसे अभी क्या किलो पे क्या आपको बचत हो जाती है सर, सब कर धर करके? उतनी डिटेल्स में मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि मैं समझ सकता हूं अभी दो से तीन महीने का स्टार्टअप हुआ है और इसमें बहुत कुछ नहीं क्लियर होता है, लेकिन फिर भी क्या उम्मीद लग रहा है आपको?
तकरीबन सर आपको डेढ़ से दो रुपया आएगा आएगा, लेकिन शुरू में चूंकि जो आप
जी अभी क्या मुश्किलें आ रही हैं जरा वो हमारे दर्शकों को बताइए। क्यों आप दाम जो है अपने मन से नहीं बढ़ा पा रहे हैं, किलो पे ज्यादा क्यों नहीं कमा पा रहे हैं?
बाजार में हमसे पहले भी बहुत सारी कंपनियां हैं, उसके बनिस्बत आपको सर बाजार में बेचने के लिए जाइएगा तो उससे आपको पाँच पैसा फालतू नहीं मिलेगा।
जी। हम्म, यही समस्या आती है कि मुंह मांगा दाम अगर आप मांगेंगे तो नहीं मिलेगा। लेकिन आज ये शुरुआत किए हैं और क्वालिटी पे आपका सबसे ज्यादा मैं ध्यान देख, देख रहा हूं, तो ये जी हाँ।
इन्होंने पहला अक्षर भी लिखा फाइबर युक्त, ये इससे भी आगे होगा। जैसे लोकल में जैसे क्या होता है, जैसे अब एक जिला को ही पकड़े मान लीजिए, तो ये ब्रांड बनेगा एक डेढ़ साल के बाद।
जी जी जी।
जैसे लोग के जैसे किसी के पास गया तो बोले नहीं हमको चाहिए जैसे इस कंपनी का atta chakki चाहिए, तो कस्ट जो दुकानदार है वो डायरेक्ट बोलेगा फिर इनसे कि हमको ये चक ये चक ये ही ब्रांड दो, हमको दो रुपया टाइट दो क्विंटल में या फिर जैसे भी, ऐसे नहीं बोरा में नहीं बोल रहे, मैंने क्विंटल में या कुछ भी ऐसे तो दो रुपये टाइट, तो फिर इनका मार्केट धीरे ऑटोमेटिक बनता है।
बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल बिल्कुल जी जी
आज सर ब्रांडेड आटा आपको पता है छत्तीस रुपए किलो, कहाँ छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस रुपए में इन्होंने लोग बेचना चाह रहे हैं, बेच रहे हैं, तो ये मार्जिन दस रुपए का है, जो यही लोग आगे जो छोटा उद्योग उद्यमी लगाकर आगे ऐसी स्टेप बाय स्टेप बन के आगे बढ़ेंगे सर, और कोई ऑप्शन नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल जी जी सही बात है।
कंपटीशन बहुत है, हम आपको पहले ही बोल रहे हैं कंपटीशन बहुत है, लेकिन आपको काम भी तो करना है, बैठे तो नहीं रहना है, कुछ तो शुरुआत करना ही है।
जी जी बिल्कुल
ऐसा कोई बिजनेस ही नहीं जिसमें कंपटीशन नहीं है। आप बोल सकते हैं कि हाँ इसमें कंपटीशन नहीं है, हम अकेला हैं।
जी। बीस रुपए किलो की गेहूं लाते हैं और फिर उसको बोरिए में भर करके पैकेट्स बना करके ये बैग पहुंचाते हैं। सर बोरी जो होती है सर वो पच्चीस किलो की होती है, तो आमतौर पे ये बोरियां आप अभी किस रेट में सप्लाई कर रहे हैं?
अभी सर बाजार मतलब पर डे हर सप्ताह सर बाजार ऊंच और नीच होते रहते।
अच्छा, उसमें फ्लक्चुएशन। लेकिन अभी जैसे आज तो कुछ यहाँ पे भी आज भी देखा मैं कि आप ई रिक्शा से बोरिया भिजवा रहे थे, तो अभी अभी क्या रेट खुल रहा है?
अभी सर आज का रेट है छः सौ पचास का।
छह सौ पचास रुपया।
जी, एक से दो दिन के अंदर पाँच दस रुपया बढ़ना चाहिए।
चलिए, बढ़ना चाहिए। चलिए, बहुत बढ़िया। लेकिन अभी जो मार्केटिंग आप कर रहे हैं सर, हर चूंकि बहुत सारे लोग इस वीडियो को देख रहे होंगे, तो आपको लगता है कि अगर हमारे में दम है, हमारी गुणवत्ता अगर अच्छी होगी तो आपका निश्चित मार्केट बढ़ेगा?
बढ़ेगा सर, पक्का बढ़ेगा।
ऐसा कोई हुआ है सा, मतलब आपके साथ कि आपका आटा अगर किसी ने खाया हो और फिर उसके बाद कहा हो कि ना भाई ये तो ठीक है, अगले से बढ़िया है?
डिमांड है सर।
डिमांड है।
हाँ, डिमांड आएगा।
चलिए, बहुत बढ़िया, यही विश्वास चाहिए।
और लोग फरमाइश भी कर रहे हैं।
अच्छा, जो खा रहे हैं वो मंगा रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं पत्थर वाली चक्की का आटा खाते हैं और ये जो है PULVERIZER से जो है, और सबसे बड़ी बात है कि आपने लिख दिया है फाइबर युक्त है और ये क्वालिटी बहुत बढ़िया है।
जी।
ये चीज़ सर बहुत अच्छा लगा, क्योंकि मैदा खाने से कोई फायदा नहीं है,
हाँ, ये अच्छी बात है।
कोई फायदा नहीं।
जो चोकर होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
बहुत फाइबर इंपॉर्टेंट है हमारे पेट में पचने के लिए, इंपॉर्टेंट है फाइबर, सबसे इंपॉर्टेंट बात तो यही है।
जी
कोई भी चीज़ के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, सबसे पहले फाइबर होना बहुत जरूरी है।
लीवर को म, म,
और मजबूत बनवा, मजबूत
जी जी
मजबूत करता है फाइबर।
बनाता है लीवर।
जी जी। और चलिए, बहुत बढ़िया बात है, आप थोड़े से बात करेंगे। अच्छा सर, एक चीज और इन्फॉर्मेशन आपसे लेना चाहेंगे, आपकी जो बोरी की छपाई है सर, ये बोरिया जो छपवाया है आपने, तो इसका क्या हिसाब किताब रहता है?
वो बंडल पे आता है सर, एवरेज बैठता है हम लोग को आठ रुपया तैतीस पैसा के आसपास,
एक बार में कितनी छपानी पड़ती है?
तकरीबन चार से पाँच हजार।
चार से पांच हजार, क्योंकि ये सब चीजें बल्क में होती हैं।
जी।
तो भाई ये इन्वेस्टमेंट भी आपको ध्यान में रखना है, केवल मशीन लेने से नहीं होगा। हाँ। अगर इस तरह का काम शुरू करते हैं FLOUR MILL का, तो भाई बोरी वाला पैकेजिंग पर भी, फिर आपने पैकेजिंग मशीन भी ली होगी बोरी सीलने वाली और वो सब करने। अच्छा, ये वाली मशीन है, देखिए यही वाली मशीन है जिसे बोरी सीली जाती है। एक सील अभी सील सकते हैं क्या कैमरे के सामने कोई? हाँ, तो एक सील के दिखाइए ना। तो देखिए छपी हुई जो है बोरी में आटा डाल दिया है और आटा को जो है इस मशीन से सील कर दिया जाएगा। हाँ भाई, बड़ा छोटी सी मशीन है। और राहुल जी, ये मशीन कितने की आती है?
ये सर पाँच हज़ार से लेकर सात हज़ार तक का आता है, आपको जैसा मॉडल चाहिएगा उस हिसाब से मिलेगा। ऑटो लुब्रिकेशन वगैरह सब है सर।
मतलब पांच सेकंड में सील हो गई।
बस ये सील हो गई, देखिए कहीं से कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा।
अरे वाह, क्या बात है, क्या बात है। मतलब छोटा सा चीज है लेकिन देखिए कितना बड़ा इंपैक्ट हो गया। अब ये एकदम बिल्कुल ब्रांडेड बोरी तैयार हो गई आपके मार्केट में जाने के लिए। गणपति भोज भोग, वाह, नाम आपने बड़ा सुंदर रखा है सर, गणपति भोग। आ, इसके छोटे छोटे पैकेट्स भी बनाइए सर, केवल पच्चीस केजी पचास केजी भी बनाइए,
दीपावली तक सर दस के जी भी आ जाएगा।
दस केजी भी आ जाएगा। उसकी मेन है कि पॉलिथीन की छपैया, उसमें बहुत खर्च होता है।
पॉलिथीन छपाई का ये इन्वेस्टमेंट है।
जी
और ये अभी बात भी की हम आने से पहले, तो ये सत्तू बेसन पे भी काम करेंगे, उनका यही नाम से ब्रांड से आएगा और जल्दी मार्केट में मिलेगा।
जी जी, क्योंकि स्पेस सर आपके साथ पास बहुत है, और जब बस इस फील्ड में आप उतरे हैं तो सत्तू, बेसन, मसाले और आटा तो आप पकड़ ही लिए हैं, सब पर काम करें। और मेरे तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। और दोस्तों, अब मशीन बाजार से जो यहाँ मशीनें लगाई गई हैं उसके बारे में और अगर विस्तृत जानकारी चाहिए तो भाई इनसे मिलिए और इनसे भी आप बहुत कुछ आइडिया ले सकते हैं। पटना में सर रामकृष्णा नगर में है ना?
रामकृष्णा नगर एसबीआई बैंक के पीछे मीठापुर बाईपास।
जी। जी, बाईपास पर है। हाँ जी जी जी, तो कांटेक्ट कर लीजिएगा।
नंबर डिस्प्ले में आएगा ही सर, वहाँ से कॉल कीजिए, हम आप लोकेशन वगैरह भेज दूंगा।
जी चलिए, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। और दोस्तों इस तरह की वीडियो हमेशा जो है आती रहती है। मिलते हैं बहुत जल्द किसी नए एंटरप्रेन्योर के किसी नए उद्योग के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।